हेलो फ्रेंज, स्वागात है मारे इस नए यूटिब चैनल कौन नदीम टेक पे दोस्तो इस वीडियो में आज हम बात करेंगे रियल मी की एक प्रोडक्ट के बारे में जो की आपको रियल मी एक स्रीज नाम से आएगा दोस्तो यहाँ पे रियल मी का नाम है रियल मी एक्स और यह चाइना में लाँच हो चुका है दोस्तो यहाँ पे कमाल की फीचर्स चाइना में जो आपको देखने को मिली थी लेकिन यहाँ पे एक पॉप अप सेल्फी कैमरा भी आपको देखने को मिला था दोस्तों यहाँ पे जो price होने वाली है वो बहुत ही aggressive होने वाली है लेकिन यहाँ पे mother study ने confirm किया है कि जब यह phone इंडिया में launch होगा तो इसकी pricing थोड़ा जादा होगी और यहाँ पे बहुत जादा specification आपको change देखने को मिलेंगे comparison to China में जो phone launch हुआ था तो दोस्तों यहाँ पे इस वीडियो को पूरा देखते रही है आज हम इसी के बारे में बात करने वाले हैं तो वीडियो को start करते हैं let's begin दोस्तों यहाँ पे बात करते हैं realme के बारे में तो realme एक उभरता हुआ brand सामने आपको देखने को मिल रहा है जो कि इंडिया में बहुत सारे लोग इस चीज को पसंद कर रहे हैं दोस्तों यहाँ पे कड़ी टक कर दे रहा है शामी के स्मार्ट फोन को दोस्तों यहाँ पे realme launch करने वाला है realme X हो सकता है जून के last में आपको देखने को मिल जाए realme X दोस्तों यहाँ पे इस में specification आपको देखने को मिलेगी लाजवाब कमाल जो की आपको price range में बहुत ही धासू experience कराएगी और यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा एक खास specification realme के तरब से दोस्तों यहाँ पे अगर बात करते हम realme X के बारे में तो सबसे पहले बात करते हम camera के बारे में यहाँ पे camera एक highlighting features दिया गया है तो सबसे पहले बात करेंगे rear camera के बारे में तो यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा 48MP का primary camera जिसका aperture f1.7 होने वाला है और Sony IMX586 sensor के साथ में आपको देखने को मिलेगा लेकिन प्लस इसमें 5MP आपको bookey effect camera मिलता है जो कि आपको blur effect provide करता है दोस्तों यहाँ पे बात कर ले हम front camera के बारे में तो यहाँ पे आपको 16MP का front camera मिलता है जो कि pop out camera होने वाला है और aperture f2.0 के साथ में आपको देखने को मिलेगा दोस्तों यहां पे आपको कमाल की बात यह है कि आपको aggressive price range में आपको एक pop out camera देखने को मिलेगा और काफी कमाल और लाजवाव यह phone होने वाला है अपने इस specification plus processor के हिसाब से दोस्तों यहां पे अगर बात करते हैं हम display के बारे में तो यहां पे आपको super AMOLED display देखने को मिलेगा जो कि 6. 3.53 इंच का आपको एक full HD display देखने को मिलेगा दोस्तों यहां पे आपसे बात कर ले हम in display fingerprint के बारे में तो जी हां दोस्तों यहां पे realme X में आपको in display fingerprint देखने को मिलेगा जो कि 3rd generation का in display fingerprint आपको इस phone में देखने को मिलेगा दोस्तों यहां पे अगर operating system के बारे में बात कर तो यहां पे आपको एक Octa-Core का processor मिल जाता है और 7 series का Snapdragon 710 processor देखने को मिलेगा दोस्तो यहां पे जो इंडिया में आने वाला है यहां पे 730 भी processor मिल सकता है 730 GB processor मिल सकता है और 710 भी processor आपको देखने को मिल सकता है दोस्तो यहां पे एक कुल मिला दिया जाए तो खमाल की features यह अपने aggressive price में ले के आएगा दोस्तो यहां पे अगर configuration के बारे में बात कर लें तो यहां पे अलग-अलग configuration आपको देखने को मिलते हैं 4GB की RAM 64GB internal, 6GB की RAM 64GB internal, 6GB की RAM 128GB internal के साथ में दोस्तो यहां पे बात कर लेते हैं हम security के बारे में तो यहां पे आपको in-display fingerprint देखने को मिलेगा साथ-साथ में face access भी आपको देखने को मिलेगा जो की काफी phone हो में आपको देखने को मिलता है दोस्तों यहाँ पे कहें एक aggressive price में अगर आपको in-display fingerprint देखने को मिले तो यह कमाल की बात है realme की तरफ से realme बहुत ही अच्छा काम कर रहा है और customer के लिए ऐसा ही काम करता रहा है ऐसा उम्मीद हम realme से करते हैं दोस्तों यहाँ पे अगर pricing के बारे में बात कर लें तो यहाँ पे इंडिया में एक aggressive price पर launch होने वाला है हो सकता है यह 15-18000 के बीच में आपको phone देखने को मिल जाए अगर ऐसा होता है तो आपको एक कमाल का phone मिलने वाला है कमाल का experience मिलने वाला है इस phone में तो देखते हैं कब इंडिया में यह launch होता है दोस्तों आप comment करके यह बताए कि आपको यह phone कैसा लगा इसके specification के इसाब से अगर यह phone 15-18000 के बीच में आता है तो क्या आप इसको purchase करेंगे या फिर नहीं तो दोस्तों बस आज के लिए इता है पूरा वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद उमीद करते हैं वीडियो आपको पसंद आई होगी वीडियो content पसंद आया तो please वीडियो को लाइक करें कोई भी सवाल या सुझाओ आपके मन में हो तो comment box में ज़रूर लिखें और चैनल को subscribe करना बिलकोल न भूलें हम आपके लिए ऐसे information लेके आते रहते हैं तब तक के लिए अपना खयार लखें जैहिंद